Dr. Padma Meena. आज के व्याख्यान में मैं आपको प्लेटो को फांसीवाद का जनक क्यों कहा जाता है, क्या प्लेटो फांसीवादी विचारक है, इस पर मेरा व्याख्यान आधारित रहेगा। जैसा कि पूर्व के व्याख्यान में मैंने यूनानी राजनीतिक चिंतक प्लेटो के दर्शन में न्याय तत्व क्या है या प्लेटो के न्याय न्याय दर्शन की विवेचना आपके सामने प्रस्तुत की थी। आज के व्याख्यान में मैं आपको प्लेटो को क्या फांसीवाद का जनक मानना उचित है या प्लेटो को फांसीवाद का जनक क्यों कहा जाता है, इस पर मैं आपके सामने चर्चा करना चाहूँगी इस अध्ययन बिंदु पर। तो ये माना जाता है कि प्लेटो एक फांसीवादी विचारक हैं। तो फांसीवाद इस, इसके आधार पर हम फांसीवाद का मुख्य विश्वास क्या है, फांसीवादी दर्शन किसे कहते हैं और फांसीवादी सिद्धांत में किन किन बातों का समावेश है, इसकी जानकारी हासिल करेंगे। तो फांसीवाद एक सर्वाधिकारवादी विचारधारा है और जिसका जन्म प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात हुआ था और इसका प्रवर्तक इटली का अधिनायक, जैसा कि आप जानते हैं, मुसोलिनी था, उसको माना जाता है। तो फांसीवाद शब्द की उत्पत्ति फांसियो शब्द से हुई है, जिसका अर्थ लकड़ी के गट्ठर से होता है। तो ये लकड़ी के गट्ठर से तात्पर्य है फांसीवादियों के राज्य राष्ट्र की कल्पना का प्रतीक है। उनके अनुसार राष्ट्र अनुशासनबद्ध व्यक्तियों के एक सामूहिक संगठन है, एक ऐसा संगठन जिसमें व्यक्ति की व्यक्तिगतता को नहीं बल्कि उसकी सामूहिकता को महत्व दिया जाता है और सामूहिकता की सुरक्षा और समृद्धि की वृद्धि के लिए व्यक्ति की व्यक्तिगतता का प्रयोग किया जाता है। इस धारणा के आधार पर फांसीवाद एक ऐसी विचारधारा है जिसमें राज्य या राष्ट्र को एक सर्वोपरि साध्य और व्यक्ति को उसकी प्राप्ति का एक साधन माना जाता है। फांसीवादियों के अनुसार राष्ट्र एक दैहिक, नैतिक और पवित्र संस्था है जो व्यक्ति और समाज का सर्वोत्तम विकसित रूप है। इसलिए राष्ट्र से पृथक व्यक्ति का कोई अस्तित्व नहीं है, न उसका कोई अधिकार है, न उसका कोई उद्देश्य है और व्यक्ति संपूर्ण रूप से राष्ट्र से सुसज्जित है, राष्ट्र के प्रति आत्मार्पित है। इसलिए ऐसा राष्ट्र कैसा होगा? सर्वशक्तिमान होगा, सर्वज्ञ होगा और सर्वोच्च अधिनायक द्वारा उसका शासन किया जाएगा, क्योंकि वही सर्वश्रेष्ठ होने के नाते सर्वहित को पहचानता है और उसे सही रूप में कार्य रूप में परिणत करने की सामर्थ्य रखता है।
तो ये माना जाता है कि प्लेटो की फांसी विचारधारा में अनेक तत्व मिलते हैं जो उसे साम्यवादी विचारक कहने का आधार बनाते हैं। जैसे प्लेटो राज्य की महत्ता का प्रतिपादन करता है और उसके स्वाभाविकता पर बल देता है। अब प्लेटो अपने आदर्श राज्य में दार्शनिक राजा के असीमित शासन पर बल देता है और विवेक पर आधारित कुरीतिवाद की धारणा का प्रतिपादन करता है और यूनानी जाति की श्रेष्ठता का गुणगान करता है और समानता और स्वतंत्रता पर आधारित लोकतंत्र की घोर भर्त्सना करता है। इन्हीं आधारों पर कुछ लेखक प्लेटो को प्रथम फांसीवादी विचारक मानते हैं। अब ये तो हुआ कि प्लेटो को फांसी विचारक क्यों माना जाता है, कौन से आधार है। अब मैं आपको बताऊँगी प्लेटो और फांसीवाद में क्या क्या समानताएं मानी गई है। पहला, लोकतंत्र, यानी कि माना जाता है कि प्लेटो और फांसीवाद दोनों लोकतंत्र के विरोधी हैं। जिस प्रकार प्लेटो ने एथेंस के लोकतंत्र की कठोर आलोचना कर की, उसी प्रकार फासिस्टों ने आधुनिक उदारवादी लोकतंत्रों को मूर्खों, भ्रष्टों और अनिपुणों का शासन कहा। दूसरा, नेता की अधिनायकशाही, यानी कि प्लेटो और फांसीवादी दर्शन में एक ही राष्ट्र का सर्वोपरि शासक अधिनायकवादी होता है, जिसे कि हम तानाशाह कह सकते हैं। और शासक के जो शब्द होते हैं वही कानून होते हैं, शासक कानून से परे होता है। जैसा कि फांसीवादियों ने अपने नेता मुसोलिनी के बारे में ऐसी ही धारणा व्यक्त की थी। तीसरा, राज्य के सर्वोपरि, अर्थात प्लेटो और फांसीवाद दोनों राज्य के हित को सर्वोपरि मानते हैं। व्यक्ति राज्य की तुलना में कोई पृथक अधिकार या सत्ता नहीं रखता है। व्यक्ति समष्टि में निहित है और व्यक्ति को राज्य का परम भक्त होना चाहिए, उसके कार्यों में पूरा भाग लेना चाहिए। इसी के साथ साथ प्लेटो और फांसीवाद में अगली जो समानता वो है शिक्षा, कि दोनों, चाहे प्लेटो और मुसोलिनी, दोनों ने ही राज्य नियंत्रित शिक्षा का समर्थन किया है और दोनों ने कला और साहित्य पर कठोर प्रतिबंध लगाया है और दोनों का उद्देश्य राज्य नियंत्रित शिक्षा प्रणाली द्वारा नागरिकों के चरित्र को शासन के स्वरूप के ढांचे में डालना है। और फांसीवाद और प्लेटोवाद दोनों ही संकुचित दृष्टिकोण वाले हैं, क्योंकि उन्होंने अधिकारों पर बल नहीं दिया है और दोनों के अनुसार व्यक्ति को राज्य का परम भक्त होना चाहिए और राज्य की सेवा तो सदैव तत्पर रहना चाहिए। इसी तरह से प्लेटो और फांसीवाद में ये तो वह समानता। अब हम अब, अब हम अध्ययन का जो चर्चा का बिंदु है वो है प्लेटो और फांसीवाद में क्या अंतर है। तो ये समानताएं मैंने भी आपको विद्यार्थी बताई, उसके आधार पर प्लेटो को फांसीवादी माना जाता है। लेकिन वस्तु स्थिति यह है कि केवल सतही अध्ययन के आधार पर ही हम प्लेटो को फांसीवादी कह सकते हैं, क्योंकि प्लेटो एक दार्शनिक और मनीषी था जिसके द्वारा अपनी विचारधारा का प्रतिपादन आज से लगभग तेईस सौ साल पूर्व नगर राज्यों के संदर्भ में किया गया था, जबकि आज के फांसीवाद के प्रतिपादक युद्ध लोलुप है, महत्वाकांक्षी राजनीतिज्ञ जिन्होंने प्रथम विश्व युद्ध के बाद की परिस्थितियों में अवसरवादिता के आधार पर अपनी विचारधारा का प्रतिपादन किया जाए। तो वो विद्वान जो ये मानते हैं कि फांसीवाद, प्लेटोवाद को फांसीवाद के माना जाना एक मिथ्या धारणा है, वो विद्वान हैं जॉन वाइल्ड, जॉन एन हेलोवल आदि। तो प्लेटोवाद और फांसीवाद में क्या अंतर है? पहला अंतर है प्लेटोवाद साक्षात विवेकवाद है, जबकि फांसीवाद विवेक विरोधी दर्शन। ये माना जाता है कि प्लेटो का जो सारा चिंतन है वो बुद्धि और तर्क पर आधारित है, लेकिन फांसीवाद एक बुद्धि विरोधी धारणा है। फांसीवाद मानव को एक विवेकशील प्राणी न मानकर भावना प्रधान प्राणी मानता है। दूसरा, प्लेटोवाद आदर्शवाद है, जबकि फांसीवाद यथार्थवाद। प्लेटो ने समस्त राजनीतिक चिंतन में आदर्शवादिता का सर्वोच्च प्रतिनिधित्व किया है। इसके विपरीत फांसीवाद घोर यथार्थवादी दर्शन है। ये माना जाता है कि जो फासिस्ट दर्शन है वो उसमें राज्य के दर्शन पर बल दिया गया है और प्लेटो ने पहले अपने सिद्धांत को प्रतिपादित किया और फिर उन सिद्धांतों के अनुरूप राज्य निर्माण करना चाहा और फासिस्टों ने पहले राज्य की स्थापना की और तब उस राज्य के अनुकूल अनुभव और ठोस वास्तविक तथ्यों के आधार पर सिद्धांतों की उद्घोषणा की। इस प्रकार यदि एक कल्पना हो तो दूसरा अनुभववादी है और प्लेटोवाद संयम पर जबकि फांसीवाद दमन पर आधारित है, क्योंकि फांसीवाद विचारधारा शक्ति और दमन नेतृत्व पर आधारित है, न केवल व्यवहार बल्कि सिद्धांत में भी उसके द्वारा विरोधियों के दमन को औचित्यपूर्ण ठहराया <clears throat> जाता है। अगला अंतर है प्लेटोवाद नैतिकवाद है, जबकि फांसीवाद अनैतिकवाद। प्लेटो का जो जितना भी दर्शन है पूरा वो नैतिकता पर आधारित, जैसे कि ज्ञान, गुण, संयम, सचरित्रता। और दूसरी ओर फांसीवाद किसी प्रकार की नैतिकता में विश्वास नहीं करता और अवसरवादिता के आधार पर नैतिक लक्ष्यों की साधना ही उसका मूल मंत्र है। अगला है प्लेटो साम्यवाद विश्वास करता है, जबकि फांसीवाद साम्यवाद विरोधी है। प्लेटो की विचारधारा शांतिवादी है, जबकि फांसीवादी विचारधारा युद्धवादी है। प्लेटो ने चाहे आंतरिक और या बाहरी दोनों ही क्षेत्रों में शांति की कल्पना की। इसलिए प्लेटो चाहता है कि विभिन्न नगर राज्य सहयोग और सद्भावना के साथ रहें, लेकिन फांसीवाद निरंतर युद्ध की स्थिति को बनाए रखना चाहता है। इसलिए फासिस्टवादियों ने शक्ति, युद्ध, हिंसा और राज्य के विस्तार पर बल दिया है।
अगला अंतर है प्लेटो का लक्ष्य आत्मनिर्भर नगर राज्य, जबकि फांसीवाद का लक्ष्य साम्राज्यवाद है। जैसा कि मुसोलिनी कहा करता था कि इटली का विस्तार होना चाहिए, नहीं तो वह नष्ट हो जाएगा। इस प्रकार हम इस प्रकार आज के व्याख्यान में हमने प्लेटो का फांसीवाद क्या है, प्लेटो के फांसीवाद और साम्यवाद में क्या अंतर और क्या समानता है, इस पर अपना अध्ययन प्रस्तुत किया था। तो मैं निष्कर्ष के रूप में विद्यार्थियों कह सकती हूँ कि हम प्लेटो के सिद्धांत और फासिस्टों के सिद्धांत में भले ही कुछ समानता हो, लेकिन फिर भी दोनों में मौलिक अंतर है, क्योंकि फासिस्टों की भांति प्लेटो ने भी व्यक्ति को राज्य के अधीन कर दिया है और व्यक्तियों को ही शासन करने का अधिकार दिया है। फिर भी प्लेटो को मुसोलिनी और हिटलर की तरह सर्वसत्ताधिकारवादी नहीं कहा जा सकता है। न तो प्लेटो को सही मायने में फासिस्ट कहा जा सकता है और नहीं सर्वसत्ताधिकारवादी, क्योंकि इटली प्रथम फासिस्ट स्वयं को, जैसा कि प्लेटो ने कहा कि वह प्रथम फासिस्ट था, ये बताना हिटलर, मुसोलिनी और फ्रांको के साथ ही प्लेटो के दार्शनिक शासन को भी कुर्सी से हटाना है और ऐसा करना न केवल उचित माना जाएगा बल्कि उपासनीय भी माना जाएगा, क्योंकि हम इस सत्य को नहीं भुला सकते कि प्लेटो के दर्शन से फासिस्टों का दर्शन नहीं बनाया जा सकता, लेकिन फासिस्टों के दर्शन से प्लेटो का दर्शन बनाया जा सकता है। धन्यवाद।